विदेशों और खासकर श्रीलंका से बढ़ते आयात के कारण पिछले कुछ सप्ताहों से काली मिर्च के घरेलू बाजार भाव पर दबाव बना हुआ है, लेकिन आगामी सप्ताहों के दौरान इसमें कुछ तेजी आने की उम्मीद है। दरअसल प्रमुख उपयोगकर्ता क्षेत्रों में आयातित काली मिर्च का अच्छा खासा स्टॉक मौजूद होने तथा मानसून की वर्षा का दौर जारी रहने से दक्षिण भारत की उत्पादक मंडियों में कारोबार कमजोर पड़ गया था। इसके साथ साथ आयातकों द्वारा अपेक्षाकृत कम दाम पर इसकी भारी बिक्री भी की गई। इससे बाजार पर असर पड़ने लगा। उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार कोच्चि के टर्मिनल मार्केट में अगस्त माह के दौरान काली मिर्च का भाव एक हजार चार सौ रुपये प्रति क्विंटल की गिरावट के साथ गारबल्ड श्रेणी का छियासठ हजार छह सौ रुपये प्रति क्विंटल तथा अनगारबल्ड किस्म का चौंसठ हजार छह सौ रुपये प्रति क्विंटल रह गया। इस मार्केट में औसतन 20 से 25 टन काली मिर्च की दैनिक आवक हो रही है। इसमें विदेशों से आयातित माल की मात्रा ज्यादा और घरेलू उत्पादन की मात्रा बहुत कम है। उत्पादकों को उम्मीद थी कि काली मिर्च का भाव बढ़कर सत्तर हजार रुपये प्रति क्विंटल पर पहुंच जाएगा, लेकिन आयातकों की भारी बिकवाली ने बाजार का समीकरण बिगाड़ दिया है। जुलाई माह के दौरान देश में कुल पाँच हजार पचासी टन काली मिर्च का आयात हुआ। इसमें सिर्फ श्रीलंका से आयातित माल का योगदान करीब चार हजार चार सौ टन रहा। शेष काली मिर्च का आयात वियतनाम सहित अन्य देशों से किया गया। आयातित माल की बिक्री जल्दी जल्दी की जा रही है। खपत केंद्रों में आयातित माल की आपूर्ति एवं उपलब्धता बढ़ गई है। वैसे इसकी क्वालिटी काफ़ी कमज़ोर बताई जा रही है और इसमें नमी का अंश भी ऊंचा है। माना जा रहा है कि त्योहारी सीजन में बढ़ने वाली मांग को पूरा करने के लिए दिसावरी व्यापारी अब उत्पादक केंद्रों में काली मिर्च की खरीद में अच्छी दिलचस्पी दिखा सकते हैं, जिससे वहां कीमतों में कुछ तेजी आने की उम्मीद है। आयातक अपना अधिकांश स्टॉक बेच चुके हैं, जबकि केरल एवं कर्नाटक में अभी स्वदेशी काली मिर्च का स्टॉक मौजूद है। यह देखना आवश्यक होगा कि अगस्त माह में विदेशों से इसका कितना आयात हुआ। Bureau report, Market Times TV.